न्यूस्ट्रेंटिनाइन इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ कनुप्रिया आई एनजर डालते हैं अब तक की ताजा ख़बरों पर रागोगर में शिक्षा विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है छे साल का बच्चा जो पहली कक्षा में प्रवेश लेना चाहता है वह शिक्षा विभाग के रिकॉर्ड में दस्वी का विध्यारती है पिछले एक वर्ष से बंद स्कूल अब भी शिक्षा विभाग के रिकॉर्ड में चालू है और इतना ही नहीं विभाग के पास उस स्कूल में 328 बच्चों का रिकॉर्ड भी दर्ज है रागोगर के बरसत निवासी चातर साजित की उम्र मातर 6 साल है मगर शिक्षा विभाग के दस्तावेजों में वह दस्वी का चातर है साजित के पिता अजात खान ने बताया कि जब वह अपने बेटे का दाखिला सरस्वती शिशु मंदिर में कराना चाहते थे तो स्कूल में ऐडमीशन के लिए उनोंने अपने बेटे का आधार कड़ दिया तब इसकूल के प्राचारे ने उनके बेटे को दाखिला देने से यह कहकर इंकार करदिया कि उनके बेटे का दाखिला पहले से ही ग्यानदीप पब्लिक स्कूल में है जो बरसत से 30 किलोमीटर पर दूर है इस मामले की शिकायत बी आर सी रागोगर आसिफ खान से की गई तो उन्होंने बरसत में ग्यांदी पब्लिक स्कूल नहीं होने की बात कहकर मामले से पला ही जाल लिया लेकिन मीडिया के जोर डालने पर जब रिकॉर्ड्स खंगाले गए तो पाया गया कि संस्था में आज 328 चात्र अधियन रथ हैं और संस्था की माननेता मात्र तीन वर्ष कक्षा आठ तक ही थी फिर चात्र दसवी की कक्षा में कैसे प्रवेश कर गया ग्यांदी पब्लिक स्कूल सावंत खेडी के संचाला गोविन शर्मा ने बताया कि उनके स्कूल की माननेता सिर्फ तीन वर्ष की थी और आठ तक ही थी माननेता समाप्त होने पर वह स्कूल एक वर्ष पहले ही बंद कर चुके हैं और इसकी दो बार सूचना बी आर्सी कार्याले को भी लिखित में दे चुके हैं मामला संग्यान में आते ही शिक्षा विभाग के अधिकारियों में अफरात नेपानगर के बीटगाव में आई टी भवन का उर्जा मंत्री पारस जैन ने लोकारपन किया यह आई टी भवन पोस्ट मॉटम रूम के करीब ही बना दिया गया है मंत्री पारस जैन ने मुर्दा घर हटाने का आश्वासन दिया साड़े छे करोड की लागत से बने नव निर्मित प्री फैबरिकेटेड आई टी कॉलेज का लोकारपन किया गया इसका लोकारपन करने मंत्री पारस जैन पहुंचे आई टी भवन के लोकारपन के दौरान चात्र चात्राओं ने खुशी की जगर चिंता जाहिर की उन्हों ने मुर्दा घर हटवाने का आश्वासन दिया वहीं साड़े 6 करोड की लागत से बने आई टी भवन के लोकारपन के कारिक्रम के दौरान भाजपा कारेकरताओं को स्वल्पाहार भी नहीं दिया गया जिस पर मंत्री पारस जैन भढ़ा गए कारिक्रम इस्थल पर 300 कुरसि मंत्री के पहुचने पर भी भाजपा कारेकरताओं का अनुपस्तित होना जन चर्चा का विशे बना हुआ है इतना ही नहीं आई टी भवन के बाहर जिस पत्थर की शिला का लोकारपन मंत्री जी ने किया था उनके जाते ही अधिकारियों ने उस शिला को भी महां से हटा दि डीजताहिताहिताई तो बच्चे करेशान होती तो यह जो बहुत बढ़ी समझार्या नहीं है है रधना पर कांडिया तो इसें तो अब जुए और पिम है बना हुए हो बहुत है और दिखकत होती ह Может来 और दिक्कत होती है क्या बाड़ि लाते है » रेड़ वर्डी लागते हैं इस वर जब यह शे करोड़ तीस लागत के लागत से आई टेई भाउन बना है आई टेई पेले भी चैनल होता है लेकि हमारी सरकार आने के बाद अभी मज्य प्रदेश के अंदर एक हजार आई टेई चल ला है जब कि पहले जब सरकार नहीं थी हमारे मुख्यमंतिजी यह भी चाहते है है कि आई टेई की बच्चे क्योंकि मेरे पास आजकर अज ख़ल पूंजा विभागत कराई है लोग काम कर लेते जिसके गदरपुर में चल रहे सट्टे के कारोबार पर पुलिस ने नकेल कसली है पांच लोगों को गिरफतार किया आई पेल पर सट्टा लगाने वाले पांच आरोपियों को गदरपुर पुलिस ने गिरफतार कर लिया है थाना अध्यक्ष ललित मोहन जोशी ने बताया कि शेत्र में लंबे समय से शिकायत मिल रही थी जिस पर पुलिस कारिवाही करते हुए पांच लोगों को मोबाइल फोन वा अन्य उपकरणों के साथ गिरफतार किया गया है उजयन पहुंचे सामाजिक ने आए अधिकारिता मंत्री थावरचन गहलोत ने आज क्रशी विज्ञान केंदर का दोरा किया और अधिकारियों और किसानों से मुलाकात भी की गहलोत ने उनसे आ रही परेशानियों के बारे में सवाल किये और रख रखाव सनरक्षन किस तरह से उनकी उपलब्धियां रही है ये सारा डेटा उन्होंने इखटा किया और साथ ही ये क्रशी मंत्री को सोपा जाएगा ऐसा आश्वासन भी दिया उजयन के क्रशी विज्ञान केंद्र में आज केंद्री मंत्री थावर चंद गहलोत ने अधिकारियों और किसानों से मुलाकात की केंद्र सरकार के आदेश पर सभी मंत्रियों को दो क्रशी विज्ञान केंद्र में जाकर क्रशी विग्यान केंदर की स्थिती और वहां आने वाली किसानों से चर्चा कर ये जानना था कि उन्हें किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है साथी किसानों की उपलब्दियां और रकरकाव और संडरक्शन कटिनाई के बारे में भी फीडबेक लेकर क्रशी मंतरी को सोपना था गहलोत को उज्जेन और शाजापूर के क्रशी विग्यान केंदर में जाने का जिमा दिया गया था इसके चलते आज गहलोत ने उज्जेन क्रशी विग्यान केंदर में किसानों और अधिकारियों से मुलाकात की इस मौके पर उन्होंने मीडिया से भी बात की और करनाटक में पूरा विपक्ष सांथ दिखने पर कहा कि विश्वास नहीं कर सकते कि ये 24 घंटे भी उन पर भारी पड़े होंगे इन राज्यों में भारती जनता पार्टी की सरकारे हैं वो राज्य सरकारे प्लस केंद्र किसानों के हित में एक नए अनेक एतिहासिक निरणे लेकर किसानों का हर क्षेतर में फाइदा पहुंचाने का काम कर रही है मनसौर जिले के गरोट में मद्यप्रदेश विद्यूत वितरंड कंपनी के वरिष्ट लीपिक रामदयाल मालवी के स्थानां तरंड के विरोध में नगर रहा बन साथ ही रैली निकाल कर धरना प्रदर्शन भी किया गया मामला मनसौर जिले के गरोट नगर का है जहां मद्यप्रदेश विद्यूत वितरंड कंपनी के लीपिक रामदयाल मालवी का इस्थानां तरंड देवास जिले के बाकली में हो गया है जिसके विरोध में गरोट नगर की युवाउं ने रामदयाल मालवी का इस्थानां तरण रुकवाने का प्रयास किया लेकिन उनके हाथ नाकामी ही लगी गरोट नगर वासियों ने अपनी स्वेच्छा से नगर बंद में सहयोग भी किया ये बंद शांती पुर्ण था हाला कि इस दोरान भारी पुलिस बल भी तैनाद था दिन भर पुलिस प्रशासन अधिकारी सक्रिय भी रहे वहीं शेत्री विधायक चंदर सिंग सिसोदिया शेत्र में मौझूद होने के बाद भी नजर नहीं आए हिंदुवादी संगटन के पदादिकारियों ने संभागिय कारियाले पर धरना देकर ग्यापन सोपा तथा इस्थानन तरण का विरोध कर इस्थानन तरण निरस्ट करने की मांग भी की सिलवानी में खेतों तक पानी पहुचाने के लिए 21 करोड रुपे की लागत से बनाई गई नहर कुछी सालों में खराब हो गई है नहर निर्मान में भारी ब्रहश्चा चार किया गया है लेकिन ठेकेदार पर आज तक कोई कारिवाही नहीं की गई है खेतों तक पानी नहीं आने से किसानों में रोश्वयाब थे देवरी कलाक रशी मंडी में इन दिनों भारी विवस्थाएं फैली हुई है और किसानों के साथ भारी लूट खसोट की जा रही है मंडी में इन दिनों बड़ी मात्रा में चना और मसूर आ रहा है और हालत यह है कि तुल तक नहीं पा रहा किसान इससे भारी परिशान हो रहे हैं यहां के विधायक हर शियादव के नेतरत्व में मंडी में धरना भी दिया जा रहा है यहां के देवरी और केसली गाव के किसान सेकडों की संख्या में चना और मसूर दाल लेकर आए हैं लेकिन तोल व्यवस्था ठीक नहीं होने से किसानों को 10-10 दिनों तक इंतजार करना पड़ रहा है एसी भीशन गर्मी में किसान ट्रॉलियों के भूके प्यासे भारी अव व्यवस्था के चलते किसान दलालों के हाथ लुटने को भी मजबूर है अभी के लिए बस इतना ही देश और प्रदेश की हर कबर के लिए बने रहे है न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश